सबसे पहले आशुतोष जी आपके पास आता हूं, क्योंकि एक साल पहले हमने संपूर्ण लॉकडाउन देखा था, पूरे देश भर में लॉकडाउन लगाकर कोरोना के चेन को तोड़ने की कोशिश की गई थी। अब एक बार फिर से लग रहा है कि वही वक्त आ गया है कि पूरे देश में लॉकडाउन हो और कोरोना के इस चेन को तोड़ा जा सके। सबसे बड़ा प्लान इस्तेमाल करने का वक्त आ गया है।
देखिए, मैं सिद्धांत तौर पर तो मैं इस बात के पक्ष में नहीं हूं कि लॉकडाउन लगना चाहिए, क्योंकि लॉकडाउन लगने के बाद की जो आर्थिक स्थिति होती है वो बहुत बुरी होती है। लेकिन इस वक्त के जो हालात हैं और जिस तरीके से 3,80,000 केसेस प्रतिदिन आ रहे हैं, अगर इस चेन को फौरन नहीं तोड़ा गया तो ये देश के अंदर बहुत बड़ा हाहाकार मचा के रख देगा।
जी।
और आज की तारीख में जो स्थिति है ये बहुत ही भयानक स्थिति है, विकराल स्थिति है। इसलिए मुझे नहीं लगता कि लॉकडाउन के अलावा कोई और उपाय है। लॉकडाउन वैसे भी एक इमरजेंसी प्रोविजन है। इस दौरान आप तीन चीजें करते हैं। पहली बात तो ये है कि जो कोरोना के प्रसार का जो चेन है इसको आप ब्रेक करने की कोशिश करते हैं। दूसरा, आप जो लोगों को एक बहुत बहुत स्पष्ट तौर पर मैसेज जाता है कि जिस तरीके की लापरवाही पिछले दिनों की गई है उस लापरवाही के लिए अब कोई वक्त नहीं है। हर आदमी को इसकी गंभीरता को समझना पड़ेगा और लॉकडाउन जब बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो होता है तब इसकी गंभीरता का एहसास लोगों को होता है। और तीसरी बात यह कि जो इस वक्त हाहाकार मचा हुआ है मेडिकल फैसिलिटीज को लेके, इन मेडिकल फैसिलिटीज को अगर नए सिरे से दुरुस्त करने की जरूरत है, हर जगह दवाइयां पहुंचाने की जरूरत है, ऑक्सीजन की सप्लाई को बेहतर करने की जरूरत है, तो उसके लिए भी इसकी जरूरत है। मैं एक बार फिर कह दूं कि मैं लॉकडाउन के पक्ष में नहीं हूं, क्योंकि मुझे मालूम है पिछली बार जब लॉकडाउन था कि 23.9% नेगेटिव ग्रोथ हुई थी और करीब 13 करोड़ लोग जो है बेरोजगार हुए थे और करीब बहुत बड़ी संख्या में लोग जो है लोगों की इनकम घट गई थी, जिसका बहुत ही खतरनाक असर जो है वो आर्थिक व्यवस्था में पड़ता है।
अलका लांबा।
लेकिन अब जिस स्थिति में पहुंच गए हैं इसमें लॉकडाउन के अलावा दूसरा कोई चारा, दूसरा कोई विकल्प नहीं है।